हेलो गाइस, वलकम बेक टू मैं चैनल, तो आज मैं आप लोगों को बातने जा रहे हूँ दिल्ली एरपोट में टर्मिनल 1 से टर्मिनल 3 और 2 तक आप लोग कैसे जा सकते हैं, तो चलिए वीडियो को स्टाट करते हैं, तो आभी मैं दिल्ली एरपोट का टर्मिनल 1 में हूँ, तो चलिए जाते हैं टर्मिनल 3 तक, तो इसके लिए सबसे पहले आप लोगों को टर्मिनल 1 से एक्जिट करना पड़ेगा, फिर आप लोगों को सामने बास सर्विस दिखेगा, जो की आप लोगों को टर्मिनल 1 से 3 तक ले जाएंगे, तो इसके लिए आपको बास सर्विस क सामने जाना पड़ेगा तो उसके जाने के बाद ही आपको बस सर्विस मिल जाएगा तो आप यह बस पकड़ के टर्मिनल 3 तक अरम से जा सकते हैं सामने जो काउंटर दिख रहा है यह है बस सर्विस का काउंटर अगर आप लोग अपना बोडिंग पस यह पर दिखाएंगे तो वो लोग आप लोगों को बताएंगे कौन से बस पर आप लोगों को चर्ड़ना होगा तो यहां फ़र हमारा बस आ गया है अब हम लोग बस पर चल गए है अब हम लोग बस पर चल गए है अब हम टार्मिनल 3 के नजदिक आ गए है अब हम लोग बस से उतर गए है और तार्मिनल 3 तक जा रहा है यहां फ़र आप लोगों को टार्मिनल 2 भी मिल जाएगा तो आज के लिए इतना ही था अगर आप लोगों को मेरी भीडियो अच्छा लगा तो डू लाइक, शियर, कमिन और सबस्टक्ट करना मत भुल्णा तो आज के लिए इतना ही टाटा